टू ऑल ऑफ यू मैं डॉक्टर स्मृति आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक आपके सामने लेके आई हूँ। आज की डेट में मोटापा एक महामारी की तरह फैल रहा है। यह एक ऐसी बीमारी है जो आजकल के रहन सहन हमारे मुँह का स्वाद और हमारे जो आलसपन है उसके कारण यह बीमारी बढ़ती जा रही है। इस बीमारी के कारण हमारा आज खुद का आत्मविश्वास और मानसिक संतुलन बिगड़ता है। अभी मैं आपसे डिस्कस करूँगी एनालिसिस ऑफ वेट, मोटापा, ओबेसिटी इन आयुर्वेद। Ayurveda me aath nind prakriti अवांछनीय रचना का वर्णन किया गया है, जिसमें से मोटापा एक है। मोटापा जिसे होता है उसके शरीर में वसा बहुत अधिक मात्रा में डिपॉजिट होती है। आप ये सब तो जानते ही होंगे कि हम सबकी प्रकृति वात, पित्त या कफ है और ये जो प्रकृति है ये मेन पांच महाभूत से मिलकर बनी होती है। तो जो कफ प्रकृति वाले मनुष्य होते हैं उनके, उनमें मेनली पृथ्वी और जल महाभूत की अधिकता होती है। इसी कारण वे जो कफ प्रकृति वाले होते हैं उनमें मोटापा अधिक पाया जाता है। साथ ही जो वात प्रकृति वाले होते हैं उनमें वायु और आकाश महाभूत की अधिकता होती है और वे बहुत ज़्यादा पतले दुबले होते हैं और बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। तीसरा पित्त। पित्त प्रकृति मेनली अग्नि महाभूत से बनी होती है और यह एवरेज वेट वाले सुडौल शरीर वाले होते हैं। इनमें बहुत ज़्यादा तेज होता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। तो जब इन तीनों प्रकृति वाले मनुष्य में किसी भी कारण से कफ की अधिकता हो जाती है या इन इन सब में जब प्रकृति का जो इनका जो दोष है उनका असंतुलन होता है तभी ये हमारे मोटापे में कन्वर्ट होते हैं। और जब हम मोटापे में कन्वर्ट होते हैं तो वह जो हमारा ओरिजिनल प्रकृति है, वात हो या पित्त हो, वह उसे दबाकर वह कफ प्रकृति के लक्षण दिखाने लगता है। जो कफ प्रकृति वाले मनुष्य होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा आलसपन होता है, उन्हें हमेशा सर्दी रहती है और इसी कारण आलसपन के कारण उनका मुंह में मतलब खाने का जो टेस्ट है वो अलग टाइप का होता है, जिसके कारण ही उनका मोटापा बढ़ता जाता है। इस प्रकार आप समझते होंगे कि वात पित्त कफ का जो दोषों का जो असंतुलन ही है वह हमारे मोटापे का मेन कारण हुआ। जो कफ प्रकृति वाले मनुष्य होते हैं उनमें जो हमारी चयापचय मेटाबॉलिज्म रेट को कम करने का टेंडेंसी पाया जाता है। जैसे ही वात और पित्त के ऊपर कफ का हावी होता है तो वो मेटाबॉलिज्म चयापचय की क्रिया को कम कर देता है और हमारा मोटापा बढ़ने लगता है। ऐसे व्यक्ति को एक्सरसाइज और डाइट दोनों का ध्यान देना पड़ता है, तभी वे अपना मोटापा को कम कर सकते हैं। करने के कुछ उपाय बताए गए हैं, जिसमें सबसे पहला होता है जो ड्राई मसाज बोलते हैं, मतलब विदाउट ऑयल के आपको अपनी बॉडी मसाज कराना है। इससे क्या होता है, कफ जो होता है वह कम होता है और हमारा बॉडी का वेट मेंटेन रहता है और साथ ही आप एनिमा का उपयोग भी कर सकते हैं। और जैसे प्राणायाम या डीप ब्रीथिंग जो एक्सरसाइज होती है ना, उस एक्सरसाइज को हमें आ, करना है कफ प्रकृति वाले मनुष्य को, ताकि आ, हमारा मोटापा कम हो सके। साथ में हमें जो दिन में अगर हम सोते हैं उसे बंद करना चाहिए, क्योंकि दिन में सोने से कफ प्रकृति की वृद्धि होती है। इस प्रकार अगर हम इन तीन बातों का ध्यान रखेंगे तो हमारा जो हेल्थ है वो नहीं बढ़ेगा और हम उसे जल्दी कम कर सकेंगे। अपने खाने में मेनली मीठा को अवॉइड करना है, ये तो आप सभी जानते हैं। साथ ही जो कसीले पदार्थ होते हैं, जो कड़वे होते हैं, जिसमें विटामिन सी की मात्रा अधिक होती है, उसको अपने डाइट में शामिल करना है। आयुर्वेद में वेट लॉस के लिए कुछ योगासन का वर्णन किया गया है, जैसे त्रिकोण आसन, भुजंगासन, सूर्य नमस्कार और कपाल भारती प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम। इन सब प्राणा इन सब योगासन के द्वारा आप अपना वेट आसानी से कम कर सकते हैं। आयुर्वेद में कुछ मेडिसिन भी वर्णित है जो आपकी आपकी वेट लॉस करने में हेल्प करती हैं, जैसे त्रिफला चूर्ण, मंडूर भस्म, स्वर्णमाक्षिक भस्म, त्रिस्नादि लौह, गुगुल, मेदोहर गुगल, ये सब चीज़ें आपके वेट लॉस में आपकी हेल्प करती हैं। मैंने एक छोटा सा मुहिम उठाया है जो जिसमें मैं अपने बहुत ही कम कॉस्ट में आपकी वेट लॉस करने में आपकी हेल्प कर रही हूँ। मेरे आयुर्वेद को लेते हुए मैं इस प्रोग्राम को सक्सेस करना चाह रही हूँ और बहुत लोगों को इसका फ़ायदा हो रहा है। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं तो मुझसे मेरे कांटेक्ट कीजिए। मेरे कमेंट बॉक्स में आप मुझे कम वो पूछ सकते हैं, इसके बारे में डिटेल नॉलेज ले सकते हैं। धन्यवाद। राधे राधे।